आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं रत्नेश सोनी। सबसे पहले मुख्य समाचार। केंद्र सरकार ने पाकिस्तान को दिए जा रहे अपने हिस्से के नदी जल को रोकने का फैसला किया। अंतर्राष्ट्रीय दबाव के चलते पाकिस्तान ने आतंकी हाफिज सईद के दो संगठनों पर प्रतिबंध लगाया। ऋण माफ़ी योजना में आज से किसानों के खाते में जमा होगी राशि, रतलाम से मुख्यमंत्री कमलनाथ करेंगे शुरुआत। केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी आज जबलपुर में प्रदेश के सबसे बड़े फ्लाईओवर का शिलान्यास करेंगे। और प्रदेश के मौसम में बदलाव का दौर जारी, सतना मुरैना में बारिश के साथ गिरे ओले। अब समाचार विस्तार से। केंद्र सरकार ने पाकिस्तान को दिए जा रहे अपने हिस्से के नदी जल को रोकने का फैसला किया है। कई ट्वीट संदेशों में जल संसाधन मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि भारत पूर्वी नदियों के पानी के बहाव को मोड़कर जम्मू कश्मीर और पंजाब में आपूर्ति करेगा। सिंधु जल संधि के अनुसार कुछ नियमों के आधार पर भारत को पूर्वी नदियों, ब्यास, रावी और सतलुज के पानी को इस्तेमाल करने का अधिकार है, जबकि पाकिस्तान के पास पश्चिमी नदियों सिंधु, झेलम और चेनाब के पानी पर नियंत्रण का अधिकार है। उन्होंने कहा कि रावी नदी पर शाहपुर कांडी पर बाँध निर्माण का कार्य शुरू हो गया है। श्री गडकरी ने कहा कि उस परियोजना से जम्मू और कश्मीर में इस्तेमाल के लिए भारत के हिस्से का पानी एकत्रित किया जाएगा और बाकी पानी अन्य राज्यों के लिए उपलब्ध कराने के वास्ते रावी व्यास द्वितीय लिंक से बाकी पानी को छोड़ा जाएगा। श्री गडकरी ने कहा कि इन सभी परियोजनाओं को राष्ट्रीय परियोजनाओं के रूप में घोषित कर दिया गया है। पाकिस्तान ने 2008 के मुंबई आतंकवादी हमले के मास्टरमाइंड हाफिज सईद के नेतृत्व वाले जमात उद दावा और उसकी धर्मार्थ संस्था फलाह ए इंसानियत फाउंडेशन पर प्रतिबंध लगा दिया है। गृह मंत्रालय के प्रवक्ता ने बताया कि यह फैसला राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार समिति की प्रधानमंत्री इमरान खान की अध्यक्षता में हुई बैठक में लिया गया। पाकिस्तान ने जमात उद दावा पर प्रतिबंध लगाने का फैसला बढ़ते अंतर्राष्ट्रीय दबाव के बीच लिया है। पाकिस्तान स्थित जैश ए मोहम्मद ने जम्मू कश्मीर के पुलवामा हमले की ज़िम्मेदारी ली है, जिसमें पिछले सप्ताह 40 से ज़्यादा सीआरपीएफ जवान मारे गए थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सोल में दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति मून जे इन के साथ द्विपक्षीय वार्ता करेंगे। दोनों नेताओं के बीच आपसी हित के क्षेत्रीय और वैश्विक मुद्दों पर चर्चा की संभावना है। कई समझौतों पर हस्ताक्षर भी किए जा सकते हैं। प्रधानमंत्री कोरिया की नेशनल सिमेट्री का दौरा करेंगे और दक्षिण कोरिया के स्वतंत्रता संग्राम में शहीद सैनिकों को श्रद्धांजलि देंगे। स्वदेश लौटने से पहले श्री मोदी को अंतर्राष्ट्रीय सहयोग, वैश्विक वृद्धि और मानव विकास के लिए सोल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। कल अपनी यात्रा के पहले दिन प्रधानमंत्री ने भारतीय समुदाय का आह्वान किया कि कम से कम पाँच गैर भारतीय परिवारों को भारत यात्रा के लिए प्रेरित और प्रोत्साहित करें।
प्रधानमंत्री ने योनसेई विश्वविद्यालय के सोल परिसर में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि आतंकवाद और जलवायु परिवर्तन मानवता के सामने दो सबसे बड़े खतरे हैं और महात्मा गांधी की सिद्धांतों ने इन समस्याओं का स्पष्ट समाधान उपलब्ध कराया है। मुख्यमंत्री कमलनाथ आज रतलाम ज़िले के से किसानों के ऋण खातों में ऋण माफ़ी की राशि अंतरण की कार्यवाही का शुभारंभ करेंगे। जय किसान फ़सल ऋण माफ़ी योजना में नौ राष्ट्रीयकृत बैंकों के माध्यम से किसानों को लाभान्वित किया जाएगा। योजना के अंतर्गत प्रदेश में तहसीलवार लाभान्वित होने वाले चिन्हित किसानों की कुल संख्या पच्चीस लाख उनचास हज़ार चार सौ इक्यावन है। इन्हें एक मार्च 2019 तक योजना के तहत राशि प्राप्त हो जाएगी। उल्लेखनीय है कि जय किसान ऋण माफ़ी योजना में आज से पात्र किसानों के बैंक खातों में भुगतान की कार्रवाई के साथ ही किसानों को सम्मान पत्र देने का निर्णय भी लिया गया है। प्रदेश में 25 फरवरी से 1 मार्च तक तीन सौ तिरासी तहसीलों में सम्मेलन किए जाएँगे। सम्मेलन में चालू ऋण खाता धारक किसानों को कालातीत फ़सल ऋण माफ़ी के प्रकरणों में ऋण माफ़ी पत्र प्रदान किए जाएँगे। ज़िले के प्रभारी मंत्री की अध्यक्षता में गठित जिला स्तरीय क्रियान्वयन समिति के अनुमोदन के बाद संबंधित बैंक में योजना के प्रावधान के अनुसार राशि जमा कराई जाएगी। मुख्यमंत्री कमलनाथ आज भोपाल के लाल परेड मैदान में बेरोजगार युवाओं के लिए मुख्यमंत्री युवा स्वाभिमान योजना की शुरुआत करेंगे। योजना में अभी तक उनचास हज़ार दो सौ चौरानवे बेरोजगार युवाओं ने अपना पंजीयन करवाया है। योजना में दो लाख रुपए से कम वार्षिक आय वाले परिवारों के शहरी युवाओं को लाभान्वित किया जाएगा। योजना के अंतर्गत युवाओं को सौ दिन में से तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये स्टाइपेंड मिलेगा। प्रशिक्षण के दौरान युवाओं को काम की ज़िम्मेदारी दी जाएगी। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह और स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा आज प्रदेश के प्रवास पर रहेंगे। बताया जा रहा है कि श्री सिंह और श्री नड्डा एक निजी कार्यक्रम में शामिल होने के लिए भोपाल आ रहे हैं। ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा AIR न्यूज़ ऐप पर भी सुन सकते हैं। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी आज जबलपुर में सात सौ अट्ठावन करोड़ चौवन लाख रुपए लागत के फ्लाईओवर का दमोह नाका पर शिलान्यास करेंगे। लोक निर्माण एवं पर्यावरण मंत्री सज्जन सिंह वर्मा कार्यक्रम की अध्यक्षता करेंगे। कार्यक्रम में सामाजिक न्याय मंत्री लाखन घनघोरिया, वित्त मंत्री तरुण भनोत, नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव और सांसद राकेश सिंह अतिथि होंगे। केंद्रीय सड़क निधि के अंतर्गत जबलपुर में दमोह नाका से Ranital Madan Mahal Chowk medical college route तक करीब छह किलोमीटर लंबाई का फ्लाईओवर बनाया जाएगा। फ्लाईओवर बनने से इन मार्गों पर यातायात का दबाव कम होगा। साथ ही मध्यप्रदेश हाईकोर्ट भवन तक का आवागमन भी सुव्यवस्थित हो सकेगा।
मुख्यमंत्री कमलनाथ ने प्रदेश में स्वाइन फ्लू के को फैलने से रोकने और प्रबंधन के लिए सभी ज़रूरी कदम उठाने और एहतियाती उपाय लागू करने के निर्देश दिए हैं। स्वाइन फ्लू से निपटने के लिए संसाधनों की कोई कमी नहीं है। मुख्यमंत्री ने इंदौर में स्वाइन फ्लू के टेस्ट के लिए तत्काल वायरोलॉजी लैब खोलने के भी निर्देश दिए ताकि समय पर जाँच रिपोर्ट मिल सके और प्रभावितों को तत्काल इलाज हो। उल्लेखनीय है कि वर्तमान में ये जाँच सुविधा भोपाल में एम्स और जबलपुर के आईसीसीएमआर में उपलब्ध है। वहीं स्वास्थ्य मंत्री तुलसीराम सिलावट ने कहा कि स्वाइन फ्लू से निपटने की रणनीति तैयार की गई है। उन्होंने कहा कि इलाज से मना करने वाले अस्पतालों की मान्यता रद्द की जाएगी। प्रदेश में रबी वर्ष 2018-19 की रबी उपज चना, मसूर और सरसों का समर्थन मूल्य पर उपार्जन 25 मार्च से 90 दिन तक किया जाएगा। केंद्र शासन ने तीनों जीन्सों की कुल पंद्रह लाख बासठ हज़ार पाँच सौ मीट्रिक टन खरीदी का अनुमोदन प्रदान किया है। इसमें अधिकतम ग्यारह लाख अड़तालीस हज़ार सात सौ पचास मीट्रिक टन चना, एक लाख उनहत्तर हज़ार सात सौ पचास मीट्रिक टन मसूर तथा अधिकतम दो लाख चवालीस हज़ार मीट्रिक टन सरसों शामिल है। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने कहा है कि पशुधन और मत्स्य पालन का प्रदेश के आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण योगदान है। उन्होंने कहा कि पशुधन और गौशालाओं के विकास में प्रदेश को आत्मनिर्भर बनाने के लिए विशेष रूप से कार्य किया जाना चाहिए। श्रीमती पटेल कल जबलपुर में नानाजी देशमुख पशु चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय के पाँचवें दीक्षांत समारोह को संबोधित कर रही थी। समारोह में 504 छात्र छात्राओं को उपाधि से विभूषित किया गया। प्रदेश के मौसम में बदलाव का दौर लगातार जारी है। कल सतना ज़िले के कोठी, बिरसिंहपुर, खडोरा, पटना सहित विभिन्न क्षेत्रों में तेज बारिश के साथ ओले गिरे। वहीं मुरैना ज़िले में भी बारिश से मौसम का मिजाज एक बार फिर बदल गया है। इधर राजधानी भोपाल में बुधवार, गुरुवार की दरमियानी रात को हुई बारिश और ओलावृष्टि के बाद मौसम में ठंडक घुल गई। हालाँकि दिन में तेज धूप की वजह से तापमान में बढ़ोतरी भी दर्ज की गई। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमी राजस्थान से विदर्भ के बीच एक ट्रफ लाइन बनाई गई है। इसके चलते मौसम में अचानक बदलाव आया और राजधानी भोपाल सहित आसपास के क्षेत्र रायसेन, विदिशा और सीहोर में बारिश के साथ ओले गिरे हैं। इसके अलावा सागर, दमोह और होशंगाबाद में बारिश हुई है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। ग्वालियर में केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कल जम्मू तवी दुर्ग सुपरफास्ट एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस ट्रेन, ये ट्रेन अब ग्वालियर में भी रुकेगी। धार ज़िले में भी मतदान केंद्र पर मतदान सूची में नाम दर्ज कराने के लिए कल से दो दिवसीय विशेष शिविर आयोजित किए जा रहे हैं। राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष हिम्मत कोठारी आज से ग्वालियर के दो दिवसीय प्रवास पर रहेंगे। वे यहाँ विभिन्न कार्यक्रमों में शामिल होंगे। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्र सरकार ने पाकिस्तान को दिए जा रहे अपने हिस्से के नदी जल को रोकने का फैसला किया। अंतर्राष्ट्रीय दबाव के चलते पाकिस्तान ने आतंकी हाफिज सईद को के दो संगठनों पर प्रतिबंध लगाया। ऋण माफ़ी योजना में आज से किसानों के खाते में जमा होगी राशि, रतलाम से मुख्यमंत्री कमलनाथ करेंगे शुरुआत। केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी आज जबलपुर में प्रदेश के सबसे बड़े फ्लाईओवर का शिलान्यास करेंगे। और प्रदेश के मौसम में बदलाव का दौर जारी, सतना, मुरैना में बारिश के साथ गिरे ओले। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ।